और इस वक्त एक और एहम ख़बर आपको बताएं गुर्जरात के बाद तूफानी हवाय राजस्तान भी पहुँच गई है और इसका असर भी अब दिखने लगा है तूफान विपाव जोई के वज़े से बाद मेर में भारी बारिश लगातार जारी हो कि वज़े से काई लाकों में पानी तक भी भर गया है तो वहीं तूफान की वज़े से कलित पेड गिर चुके हैं, बिजली के खपने उफ़र गए हैं, बाडमेर में 5000 लोगों को सुरक्षि जगाह पर पहुंचा दिया गया है, तूफान की वज़े से बाडमेर जालोर में अगले कुछ घंटे के लिए रेड अलर्ट भी जारी कर बाडमेर से आने जाने वाली सभी ट्रेनों को एतियातन रद कर दिया गया है, तो वहीं तेल रिफाइनरी में दो दिन के लिए काम बंद हो चुका है, तूफान को देखते हुए जैसल मेर से 450 लोग सुरक्षि जगाह पर शिफ्ट कर दिये गए हैं, तो वहीं जोटपो में भी हो चुका है, हाला कि इसको लेकर तैयारी वहाँ पर पूरी है, इससे पहले भी जो सुबे के मुख्या है, उन्होंने भी इसको लेकर गंभीता जाहिर की थी, मीटिंग ली थी, और इसी का नतीजा है कि जो इलाके ज्यादा प्रभावित है, वहां से लोगों को जो आसपास घर रहे होंगे, इसी लिए उन्हें समय रहते पहले ही शिफ्ट कर दिया गया था, अब बड़ी खबर ये है कि तूफान का खतरा अभी भी राजिस्तान में टला नहीं है, तूफान का खतरा तूफान के आज है वो राजिस्तान तक भी पहुँच चुकी है, मै इस वक्त आप क्या देख पा रहे हैं, कैसे लोगों को परिशानी वहाँ पर हो रही है और क्या इंतजाब, हवाले ये रफसार मानी जारी है, और सामने की तरफ पीछे आप देखेंगे जहां तक वहाँ पर बारिस हो रही है, लगातार बारिस हो रही है, बारिस हालांकि बहुत तेज नहीं है, कभी तेज होती है, कभी धीरे होती है, लेकिन बारिस का इस सिंसला पुरी रात भर से लगाता यालाका है जो वहां पर कुछ कींशेड गिरे हैं पेड़ गिरे हैं बीके पॉल की रही है पुछ दूफान भी हुआ हुआ है तो जो इलाका है लगाता है तूफान भी तीरे आगे बढ़ता जा रहा है और बारीमेर के अंदर अब यह जो बारिश अप फिर तेज होने लग ग इंडिया लगातार ग्राउंड जिरो पर मौजूद है पहले गुजरात की तस्वीर दिखाई और अब राजिस्तान की तस्वीर मेरे सरयोगी भवानी वहां से दिखा रहे थे देखी खास तोर पर बाणमेर, जैसलमेर के कुछ इलाके हैं जिसमें जालोर भी उसके बाद एक कर रहे हैं कि बड़े-बड़े पेड़ भी आप रफ्तार को समझ ये बड़े-बड़े पेड़ भी यहां पर उखड चुके हैं बिजली जरूर कहीं सारे ऐसे गाउं हैं जहां पर प्रभावित हुई है लेकिन इन सब के बीच में जो लोग हैं उनको बचाने के लिए भी लगातार कोशिश की जा रही है सरकार मुस्तैब जरूर है यहां पर पूरी तरीके से अक्षन में है जो लोग जो घर आसपा से उन्हें शिफ्ट किया जा रहा है यानि कि जो लोग है उन्हें वहां से बाहर निकाला जा रहा है उस फ्रक्ष स्थानों पर पहुंचाया जा यह जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं यह इस तस्वीर में भी बया हो रहा है कि कैसे बारिश लगातार हो रहे हैं यह बंद होने का नाम नहीं ले रही और पानी जो है वो घुटनों तक भड़ चुका है यानि कि बाहर भी नहीं निकल सकते और उसके बाद इस्तिती सब्सक्रार जा रही है और अभी हवाइं जो काफी धीरे कभी तेज हो रही है कभी कम हो रही है और यह जो ड्रीजी लिंग है आज जो समभवनाई जो जताए जा रही है कि यह जो तूफान है वो लगबबग बार मेर्स शहर के अंदर लगबग एंटर कर चुका है लेकिन अब जो अगर हवा की स्पीड बढ़ती है तो जाहिर तोर पर नुकसान हो सकता है। कुछ मुश्किल यहां पर आधी लोगों को खड़े होने में कुछ दिक्कत आ रही है। हवा की स्पीड कई जगे तेज हम भी जब खड़े हो रहे हैं तो थोड़ी सी मुश्किल आ रही है हवा का वेग है। वो लगातार थोड़ा सा बढ़ता जादा जो पीछे की ओर धखेलता है। और इसलिए तक्रीबन बाड़ मेर का इलाका है जहां पर तक्रीबन 135 परिवारों को शिफ्ट किया गया दूर सी जगे पे और जो जल भराव वाले इलाके हैं क्योंकि तूफान के साथ में सबसे बड़ा जो खत्रा है वो है बाड़ मेर के अंदर भारी बारी से जल भराव क इसलिए उन जो जल भराव वाले इलाके करी जगें से खाली कि अगया गया और बाड़ मेर शेहर के अंदर यहां पर जो निचले इलाके वांपर अलर्ट कर दिया गया है और कहा गया लोगों की अगर बारी से जज़ादा हो रही हो अगर पानी भर रहा हो तो वो शिफ्ट क जालोर है जोदपूर का इलाका और जो पाली का इलाका वहाँ पर ये खत्रा ज्यादा इसलिए बार्ड मेर से कनेक्ट होने वाली सभी ट्रेने रद्द कर दी गई है बार्ड मेर में जो जो इंडस्ट्री जे उनको कहा गया कि दो दिन के लिए जो काम बंद रखे मजदूरों की छुटिया कर दी गई है और लोगों से अपिल की गई है कि वो आज की दिन घर से बार ने निकले जब तक की बहुत इमर्जेंसी ने हो यह अलब किया गया लोगों को और इसके अलबा जो SDRF और NDRF की टीम है वो अलब कर दी गई है अलग-अलग कुछ इलाकों के अंदर पॉकेट्स के अंदर जहां पर को यह नजर रखा जा रहा कि अगर कई नुकसान तो जादा नहीं हो कई दोनों तरे के खत्रे तूफान की वज़े से जो नुकसान हो रहा जो पॉल गिर रह हैं वहां से खत्रा जादा नहीं हो इसलिए सावधानी काफी सत्रकता बढ़ती जा रही है और टीमें इस वक्त अलर्ट है और जैसे जैसे यह बारिस के रफ्तार आप देखिए कि कुस देर पहले कम थी लेकिन बारिस की तेज होती जा रही है लगातार और हवा की स्पीड वह लगातार बढ़ती जा रही है एक वार फिर मैं कैमर्ण प्रस जाउंगा कि एक वर आपको बताएं कि हवा की तीर जिस कुछ जगह पर आपको कुछ जंडे लगे हैं यहां पर अभी कुछ भीरते वे नज़राय थे तो अब ये जो स्पीड है लगातार हवा की तो ये कितनी रहती है जो मौसम विभाग ने अभी 6 बजे अलर्ट जारी किया उसमें ये बताया गया कि 40 से 60 किलोमेटर प्रतिगंटा कुछ जगे पर 70 किलोमेटर प्रतिगंटा की रफ्तार हवा की रह सकती है इस चक्रुरती तू सासंग किया है राजसान सरकार की है वो यह है कि किसी तरीके के जानमाल कि हानी ने हो उससे बचाया जाए इसलिए रात पर से जो अलग-अलग अलाकों के अंदर टीमें गस्त भी कर रही है इस वक्त अब देखिए कि अथ ट्राफिक भी चल रहा है इस्वक्त और यहां पर अलवा अब क्योंकि तूफान का जो अलएट है वो रादस्ट इसके अलवा तक्रिवन नो जिलों के अंदर और बढ़ा दिये गया यानि कि बार्मेर से लेकर जोत्पूर और जोत्पूर के आगे का इलाका है जो अजमेर तक का इलाका वहां के लिए भी औरेंज अलट है और पर भी तैयार रेने के लिए कि रफ्तार कितनी ज्यादा है इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है भवानी कि अभी बाड मेर जैसल मेर मेर में इस सिती हम देख रहे हैं और आगे बढ़ता हुआ अगर अजमेर जैपूर तक भी चला जाता है यानि कि इसकी रफ्तार बहुत ज है आगे कियो